नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। आज सुबह जब पूरा देश सोकर उठा तो वही तस्वीरें दोबारा सामने थी जो 2013 में भयावह मंजर था। आपको बता दें कि Uttarakhand में महाप्रलय आई, Chamoli में वहां पर Glacier फूट जाने के कारण जल सैलाब फूट पड़ा। इस पर मेरी मदद करने के लिए मेरी सहयोगी मौजूद है पारुल त्यागी। पारुल त्यागी, आज जो तस्वीरें हम लोगों ने देखी, सुबह से हम लोग इस पर मुद्दे पर बात कर रहे थे, क्या कुछ इससे समझ में आता है आपको?
हम्म, जी।
इस पर भी बात करेंगे। इससे पहले जो सबसे अहम चीज है उसको बता देते हैं कि यहां पर 2013 के मुकाबले एक जो सबसे अच्छी चीज, सबसे पॉजिटिव चीज जो सामने आती है वो ये है कि सरकार, राज्य सरकार की भी बात कर रहा हूं, यहां पर केंद्र सरकार की बात कर रहा हूं, जिस तरीके से उन्होंने इमीडिएट एक्शन लिया, जिस तरीके से उन्होंने पूरी घटना पर नजर बनाए रखी, जिस तरीके से सुबह से ही सीएम और उसके साथ ही पीएम लगातार घटना का संज्ञान लिए हुए थे, जिसके बाद त्रिवेंद्र सिंह रावत जो है वो मौके पर पहुंचे और उन्होंने वहां जाकर स्थिति का जायजा लिया।
जी।
अभी फिलहाल स्थिति नियंत्रण में बताई जा रही है। पारुल, जिस तरीके से आज का पूरा घटनाक्रम हुआ, जिसमें अभी भी कई लोगों के फंसे होने की भी खबरें आ रही हैं और जिसके साथ ही कई लोगों की मौत होने की भी आशंका भी जताई जा रही है, हालांकि अभी ये नहीं क्लियर किया गया है कि क्या कुछ था, इस पर क्या आप कहेंगे?
जी जी जी। जी बिल्कुल कावेंद्र, जैसा आपने कहा कि कि कुछ लोगों की मौत होने की भी खबर है। मैं आपको बता दूं और अपने दर्शकों को भी बता दूं कि 10 लोगों की मौत होने की पुष्टि हो गई है। हालांकि एक टनल टनल में जो लोग फंसे थे उन्हें भी निकाल लिया गया। 16 लोग थे जो टनल में फंसे हुए थे। राहत बचाव कार्य जो है वो लगातार जारी है और उसी के दौरान उन 16 लोगों को निकाल लिया गया है। हालांकि इस प्रोजेक्ट में जो तपोवन हाइड्रो ये प्रोजेक्ट चल रहा था उसमें तपोवन, माफ कीजिएगा, तपोवन हाइड्रो प्रोजेक्ट जो चल रहा था उसमें 150 लोग काम कर रहे थे। शुरू में खबर आई थी कि 150 के 150 लोग जो हैं वो लापता हैं, लेकिन अभी भी लापता लोगों की कोई खबर नहीं है क्योंकि 10 लोगों के शव जो हैं वो बरामद कर लिए गए हैं। लगातार राहत और बचाव कार्य जो है वो चल रहा है। यूपी को भी alert पर रखा गया है। सीएम योगी ने भी यूपी में सभी अफसरों और डीएम को alert रहने का आदेश दिया है। उसके अलावा भी कावेंद्र, अगर Uttarakhand की भी बात करें, सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत खुद Chamoli पहुंचे और उन्होंने वहां का जायजा लिया है। और उसके अलावा भी तमाम मंत्री जो हैं वो alert हैं, वो तरह तरह की जो Updates हैं लगातार ले रहे हैं और अपने लोगों को alert रहने के लिए बोला गया है। जो नदी किनारे जगह है उन्हें भी खाली करा लिया गया है। तो कावेंद्र, कहीं ना कहीं आज जो तस्वीर सामने आई Chamoli में जो हुआ, उससे Uttarakhand के पर्यटन पर भी काफी असर पड़ेगा, क्योंकि 2013 में जो केदारनाथ की त्रासदी हुई थी उसके बाद जो तस्वीरें आई थी, हजारों की संख्या में जो लोग थे वो लापता हो गए थे, वो मर गए थे, मौत हो गई थी हजारों की संख्या में लोगों की। उसके बाद भी पर्यटन पर काफी असर पड़ा था Uttarakhand का। और जाहिर सी बात है आज जो तस्वीरें सामने आई वो बेहद ही दुखद हैं और उन लोगों के लिए, उन परिवार के लिए बेहद दुखद है जिनकी आज जान चली गई है। उससे भी कहीं ना कहीं ये लगता है कि पर्यटन पर जो है Uttarakhand में वो काफी असर पड़ेगा। आपका, आपकी क्या राय है?
जी बिल्कुल, देखिए होता क्या है कि पिछली बार 2013 की बात करें और आज की बात करें, जल सैलाब जो था वो क्षमता जो थी उसकी वो बराबर थी, लेकिन यहाँ पर बात होती है एक्शन की। यहाँ पर जिस तरीके से गवर्नमेंट ने जिस तरीके से आगे बढ़कर इस पर काम किया, जिस तरीके ने गवर्नमेंट, आज हमारी बात भी हुई थी तो उन्होंने ये भी बताया था, त्रिवेंद्र सिंह रावत को भी हम सुन रहे थे सीएम Uttarakhand के, उन्होंने ये भी कहा कि वो प्रशासन से सुबह से ही संपर्क में थे, लगातार डीएम को, डीजीपी जो थे वो भी मौके का लगातार मुआयना कर रहे थे।
जी।
इसके साथ ही जो वहां पर NDRF की टीम थी लगातार वो भी वहां पर मौजूद थी, SDRF की टीम भी वहां पर मौजूद थी, हर कोई सुबह से ही घटनास्थल पर मौजूद था और सुबह से ही मौके पर जायजा लेकर स्थिति को नियंत्रण में बनाए रखने की कोशिश की जा रही थी। इसके साथ ही देखिए पारुल, चीजें कितनी अगर हम सरकारें अगर कितनी अहम हो जाती हैं जब सरकारें बहुत तेजी से काम करती हैं, क्योंकि जितनी चीजें Uttarakhand में हुई इसके बाद तुरंत यूपी सरकार तत्काल रूप से जो है एकदम से एक्शन मोड में आती है और उत्तर प्रदेश में alert जारी किए जाते हैं।
जी।
बताया जाता है कि जिस गंगा स्थल के जितनी भी आसपास की जगह हैं उनमें alert जारी कर दिया गया है, लोगों को वहां पर एक एडवाइजरी भी जारी की जा रही है। इसके साथ ही आपको बता दूं कि Uttarakhand के कई जो Chamoli के आसपास जो जगह पड़ती हैं, खेड़ी गांव के आसपास जिस तरीके की पूरी घटनाक्रम हुआ उसके बाद से वहां से लोगों को निकालने की कोशिश की जा रही है, लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन भी जारी है।
जी, जी।
इसके साथ ही जो टनल में फंस गए लोग, क्योंकि मलबा गिरा, मलबा बहुत ज्यादा था, तो मलबा गिरने की वजह से टनल में जो ब्लॉकेज हुआ उस पर 16 लोगों के फंसे होने की जानकारी मिल रही थी, लेकिन अभी सूत्रों की माने तो वहां से 16 के 16 लोगों को निकाल लिया गया।
जी, जी, जी।
इसके बाद ही जो मौतों का आंकड़ा है वो बढ़ने की पूरी गुंजाइश अभी तक तो सामने नजर आती है। आपको टाइमलाइन एक बार अगर समझाने की कोशिश करें तो आपको बताएंगे कि 10 से 11 के बीच ये पूरी घटना निकलकर सामने आती है, फिर लगातार ये आगे फैलती है।
जी, जी, जी।
इसके बाद सीएम तुरंत इसकी जानकारी देते हुए ट्वीट करते हैं कि वहां पर स्थिति नियंत्रण करने की पूरी कोशिश की जा रही है, कोई भी पुरानी वीडियो जो है उसको सर्कुलेट ना करे, अफवाहों से बचे, क्योंकि
जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि 2013 में भी हमने ऐसे देखा था जब ये केदारनाथ में त्रासदी हुई थी, उसके बाद तमाम तरह की वीडियो जो है, फोटोज जो हैं वो वायरल हो गई थी और उसके बाद लोगों के मन में जो है वो एक डर बैठ गया था कि ऐसी तस्वीरें जब सामने आई, क्योंकि अक्सर होता है कि सिर्फ Uttarakhand में ही नहीं देश में अगर कोई ऐसी घटना होती है तो उसके बाद सोशल मीडिया पे जो है वो तस्वीरें और वीडियो बहुत जल्दी वायरल होनी शुरू हो जाती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
इसी को देखते हुए, इसी लिहाज से सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने लोगों से ही अपील की खासतौर पर कि किसी भी तरह की अफवाह ना फैलाएं, कोई भी वीडियो और फोटो जो है वो शेयर ना करें। लेकिन कावेंद्र, कहीं ना कहीं ये बात बहुत ज़रूरी है, जो सवाल कहीं ना कहीं उठता है और जानना हर किसी के लिए ज़रूरी है। 2013 में केदारनाथ की त्रासदी हुई, उसके बाद आज जो हुआ, तो क्या सर, सरकार या फिर किसी भी जो वहाँ प्रोजेक्ट चल रहा था, प्रशासन की तैयारी नहीं थी, लेकिन ये हादसा क्यों हुआ? 2013 में जब हुआ उसके बाद जो है एक हर किसी के लिए एक बहुत बड़ा सबक था कि ऐसी घटना दोबारा ना हो, लेकिन आज जो हुआ उससे सीधा का सीधा कंपेयर जो है वो 2013 में केदारनाथ में जो हुआ उससे लोग कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये चूक ही कही जाएगी कि किसी ना किसी की तो चूक थी।
जी बिल्कुल, इसको देखिए चूक के तरफ से भी आप देख सकते हैं। दूसरा पक्ष बहुत समझना जरूरी है, क्योंकि जब हम जो वहाँ के जो वैज्ञानिक लोग हैं उनसे जब हम बात करते हैं तो वो हमको जानकारी देते हैं, क्योंकि Uttarakhand में 3000 से ज़्यादा Glacier हैं। तो ऐसे में अभी क्या हुआ है कि एनवायरनमेंट में जिस तरीके से चेंजेस आए हैं, लगातार जो चेंजेस आ रहे हैं उसकी वजह से ऐसी घटनाएं जो हैं वो कभी भी हो सकती हैं।
जी।
लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से यहाँ पर पकड़ बनाने की कोशिश की जाती है, उस पर भी बात करी जा सकती है। लेकिन जो कुछ घटना हुई वो हो चुकी है। आपको बता दें दस शव अभी तक निकाले जा चुके हैं, निकाले जा चुके हैं अभी तक।
जी जी
अभी तक इसलिए कहा गया क्योंकि पूरी आशंका बनी हुई है कि और भी शव निकाले जा सकते हैं। घटना बहुत बड़ी थी, त्रासदी बहुत बड़ी थी, तस्वीरें हम लगातार सुबह से आपको दिखा रहे थे, जिस तरीके की तस्वीरें आ रही थी दिल दहला देने वाली तस्वीरें थी, जिस तरीके का सैलाब था, जिस तरीके का मंजर था, वो बहुत भयावह था। लेकिन अभी खुशी की बात यह है कि जिस तरीके से इतना बड़ा जो मंजर सबके सामने था, अब उसमें नियंत्रण पाने की पूरी कोशिश लगभग की जा चुकी है और अभी तक नियंत्रण पा भी लिया गया है। जो जल का जो स्तर है वो अभी तक पारुल बताया जा रहा है कि जल का स्तर जो है वो कम हो चुका है, मलबे से भी लोगों को सुरक्षित निकाला जा चुका है।
जी जी
लेकिन जो लोग सुबह सबसे पहले जो लोग इसकी जद में आ चुके थे उनकी मौत होने की आशंका है, जहां दस लोग निकाले जा चुके हैं।
जी जी जी
इसके बाद भी और भी शव निकाले जाने की पूरी की पूरी जो है आशंका बनी हुई है लगातार। दुखद घटना, दुर्भाग्यपूर्ण घटना Uttarakhand से आई। Uttarakhand में हालांकि माना जाता है कि देखिए जैसे कि प्रोन एरियाज होते हैं, जब हम जापान की बात करते हैं तो अर्थक्वेक काफी आते हैं वहां पर, तो Uttarakhand भी हमारे यहाँ का एक नेचुरल डिजास्टर प्रोन एरिया है।
जी जी जी
यहाँ पर बहुत ज्यादा संयम बरतने की और संवेदनशीलता की जरूरत होती है। आज जिस तरीके से सरकार ने या फिर सरकार के नुमाइंदों ने नुमाइंदों ने काम किया या फिर जितने भी प्रशासन के लोग थे, जिस तरीके से उन्होंने तेजी दिखाई, जिस तरीके से काम किया, उससे ये चीज तो जाहिर हो जाती है कि बहुत जल्दी हम लोगों ने यहां पर नियंत्रण पा लिया। लेकिन अगर हल्की सी भी चूक हो जाती तो ये जो मंजर है, जो तस्वीरें हैं, कितनी बड़ी हो सकती थी, ये सोचने में भी एक बार सिहरन पैदा होती है।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन पारुल, जिस तरीके से हम जो पूरी तस्वीरें देखते हैं, लगातार डीजीपी के भी बयान आए, इसके बाद यूपी में जो असर देखने को मिल रहा है, यूपी में आप क्या समझती हैं, इस असर का क्या मतलब हो सकता है?
जी यूपी में इसलिए असर का मतलब होगा क्योंकि देखिए कावेंद्र, जब 2013 में ये केदारनाथ में त्रासदी हुई थी उसके बाद Uttarakhand के बाद सीधा असर यूपी की नदियों में पड़ा था, क्योंकि यूपी की जो नदियां हैं वो Uttarakhand और यूपी बराबर बराबर एक दोनों राज्य हैं, और उसके बाद सीधा असर अगर Uttarakhand में कुछ होगा तो उसका सीधा असर उत्तर प्रदेश में भी होगा, क्योंकि नदियां जो हैं वो बिल्कुल मिलती हैं एक दूसरे से। और दो हज़ार तेरह में जो हुआ था उसके बाद सहारनपुर, बिजनौर जो बिल्कुल Uttarakhand से लगे हुए जिले हैं यूपी के, वो काफी प्रभावित होते हैं।
जी
2013 में जब ये बाढ़ आई थी तो यूपी बिजनौर में और आसपास के इलाकों में भारी पानी का बहाव देखा गया था, जो नदियां थी वो काफी प्रभावित हुई थी। हालांकि नदियों में बहकर जो शव भी आ गए थे, इस लिहाज से इस त्रासदी जो त्रासदी आज हुई है उस लिहाज से उत्तर उत्तर प्रदेश के लिए भी ये काफी alert रहने की जरूरत है। इसीलिए योगी आदित्यनाथ ने जैसी ही ये घटना हुई उसके बाद से यूपी के तमाम जिलों को, डीएम को और जिलाधिकारियों को जो alert रहने पर कह दिया, और जो आसपास की नदियों के आसपास के इलाके थे उन्हें भी खाली करा दिया गया ताकि कोई बड़ी घटना ना हो सके। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि अब जो है वो जलस्तर काफी कम हो गया है नदियों का। जैसा कावेंद्र आपने कहा था कि जलस्तर सामान्य होने वाला है। लेकिन मैं आपको बता दूं सामान्य से एक मीटर ही अब जो है वो ऊपर है जलस्तर। और अब काफी अच्छी और राहत भरी खबर यही है कि जलस्तर जो है वो काफी कम हो गया है और राहत और बचाव कार्य जो है वो लगातार चल रहा है, क्योंकि काफी लोगों के फंसे होने की अभी भी आशंका है। हालांकि अभी तक सिर्फ दस ही शव मिले हैं, हो सकता है कि इससे ज्यादा लोगों की मौत हुई हो और अभी तक शव बरामद नहीं किए गए हो। लेकिन सबसे अच्छी बात यह भी है कि जो टनल में सोलह लोग फंसे थे उन्हें सकुशल बचा लिया गया NDRF की टीम ने। और मैं आपको बता दूं गाजियाबाद से भी NDRF की टीमें गई थी जो लगातार वहां पे राहत और बचाव का काम कर रही हैं। और जो देखा जाए कहीं ना कहीं ये त्रासदी जो है वो बेहद ही दुखद है और Uttarakhand के लिहाज से तो बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि वहाँ का जो पर्यटन है वो लगातार इससे प्रभावित होता है। दो हज़ार तेरह में भी यही हुआ था, केदारनाथ में जो त्रासदी आई थी उसके बाद जो वहाँ का पर्यटन था वो काफ़ी प्रभावित हुआ था। और आपको बता दें कि Uttarakhand में केदारनाथ के बाद ये अब पहली दूसरी माफ कीजिएगा दूसरी ऐसी बड़ी घटना है जो घटी है आज और उससे काफी लोग प्रभावित हुए हैं।
जी बिल्कुल, देखिए जनजीवन अभी भी सामान्य नहीं हुआ है, राहत बचाव का कार्य लगातार जारी है।
जी
NDRF SDRF की टीम जो है मौके पर सुबह से ही लगी हुई है, लगातार लोगों को बाहर निकाला जा रहा है जो लोग मलबे में फंसे हुए हैं या फिर जो लोग अन्य अन्य रूपों से वहां पर फंसे हुए हैं। आपको बता दूं कि उस एरिया के पास जो रेडी गांव है उसके एरिया के पास जितने भी गांव हैं उन सभी से लोगों से लगातार निवेदन किया जा रहा है कि वो जगहों को खाली कर दें और लगातार प्रशासन जो है सख्ती दिखाते हुए भी उनको वहां से बाहर कहीं ले जाने की पूरी कोशिश कर रहा है। इसके साथ ही जिस तरीके से आपको बता दें, जिस तरीके से जो पूरी घटनाक्रम होता है, जिस तरीके से ये जो सैलाब आता है, उसके बाद त्रिवेंद्र सिंह रावत मौके पर पहुंच चुके हैं, आप सभी को पता है। Harish Rawat ने यहां पर, Harish Rawat पूर्व सीएम Uttarakhand ने कहा कि वो मौके पर तो नहीं पहुंच सकते, लेकिन स्थानीय जो उनके कार्यकर्ता हैं, कांग्रेस कार्यकर्ता हैं, उनके संपर्क में वो लगातार मौजूद हैं और जो स्थानीय कार्यकर्ता हैं, चाहे वो बीजेपी के हों और चाहे वो कांग्रेस के हों, वो लोग लगातार वहां पर जा रहे हैं, वो लोग भी मदद कर रहे हैं। यहां पर यह चीज बहुत अच्छी निकलकर सामने आती है कि SDRF की टीम है, NDRF की टीम है, इसके साथ ही स्थानीय कार्यकर्ता किसी भी पार्टी को, वो सभी लोग वहां पर मौजूद हैं। लगातार हर तरीके से कोशिश की जा रही है, खाना पूर्ति भी की जा रही है, खाना भी पहुंचाया जा रहा है, पानी की व्यवस्था की जा रही है, अन्य व्यवस्थाएं भी लगातार की जा रही हैं। इसके बाद आपको बताएं कि अमित शाह गृह मंत्री लगातार सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत के संपर्क में बने रहे, उन्होंने लगातार उनसे बातचीत की, उन्होंने लगातार जो स्थितियां वहां पर चल रही उनका जायजा लेते रहे।
जी जी।
इसके साथ ही NDRF के जो आला अधिकारी हैं उनसे भी लगातार बात की, उनसे भी पूरा जायजा लेते रहे। इसके साथ ही पीएम ने सबसे पहले तो आपको बता दें कि ट्वीट किया, पीएम ने ट्वीट कर इस पर इस पूरी घटना पर दुख जताया। इसके बाद क्योंकि वो आज बंगाल के दौरे पर थे, वहां पर उनकी चुनावी रैली थी, वहां पर जाकर भी उन्होंने इस घटना का जिक्र किया। उन्होंने इसके साथ ही कहा कि वो पूरी तरह से Uttarakhand के साथ है। उन्होंने एक चीज और जोड़ते हुए कहा कि पूरा जो देश है वो भी आज Uttarakhand के साथ है। इसके साथ सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत सुबह से ही लगातार एक्टिव दिख रहे थे, लगातार ट्वीट पे ट्वीट कर रहे थे, लगातार घटना पर संज्ञान ले रहे थे।
जी।
आला अधिकारियों को लगातार निर्देशित किया जा रहा था कि वो मौके पर पहुंचे और वहां जाकर लोगों की मदद करते रहें। इसके साथ जो इतनी बड़ी घटना सुबह पूरा देश जब सो के उठता है, हमारे सामने थी, मंजर बहुत भयावह था, लोग डरे हुए थे, दिल सहम सा गया था, लेकिन जिस तरीके से तेजी दिखाई गई, जिस तरीके से कोशिशें की गई, उन कोशिशों को कहीं ना कहीं बल मिला और शाम तक जो पूरी जो तस्वीरें थी वो हल्की होती हुई नजर आई। हालांकि स्थानीय जो अभी भी जो हम लोग तस्वीरें देख पा रहे हैं, जनजीवन सामान्य नहीं है, लेकिन पूरी उम्मीद करते हैं कि जनजीवन बहुत जल्द सामान्य हो जाएगा और वहां के लोगों को राहत मिलेगी।
जी।
फिलहाल इस पेशकश में इतना ही। आप बने रहिए NewzWorld India के साथ। धन्यवाद।